IAS kaise bane? भारत बहुत बड़ा देश है और इसको चलाने के लिए न केवल बहुत बड़ा मानव संसाधन चाहिए, बल्कि डायनेमिक, इंटेलिजेंट और अच्छी सोच वाले ऑफिसर चाहिए जो देश को सुचारू रूप से जनता के हित में सोचकर चला सके। आज इस वीडियो में हम जिन टॉपिक का डिस्कशन करेंगे वे हैं आईएएस एग्ज़ाम कौन कंडक्ट करवाता है, यूपीएससी के एग्ज़ाम के लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, इस परीक्षा के लिए क्या एज क्राइटेरिया है, आईएएस की परीक्षा में कितने अटेम्प्ट्स मिलते हैं, आईएएस में सिलेक्शन के क्या चांसेस हैं, यूपीएससी परीक्षा के लिए क्या पैटर्न है, इस परीक्षा की तैयारी की क्या स्ट्रैटेजी है। आइए देखते हैं कि आज की तारीख में जो एस्पिरेंट्स हैं, जो आईएएस बनना चाहते हैं, उनको सभी बातों से अवगत कैसे करा सकते हैं। पहला टॉपिक है आईएएस एग्ज़ाम कौन कंडक्ट करवाता है। यदि कोई आईएएस के विषय में प्रश्न करता है, यानी इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज, तो यह केवल एक पोस्ट मात्र है। वास्तव में वह इंडियन सिविल सर्विसेज की परीक्षा के विषय में जानना चाहता है। यह परीक्षा यूपीएससी अर्थात यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन द्वारा कंडक्ट करवाई जाती है। यूपीएससी एक ऑटोनोमस बॉडी है और अपना परीक्षा खुद ही लेता है। उसे इस एग्ज़ाम के द्वारा IAS, IPS, IFS, IRS सहित लगभग 24 तरह के सर्विसेज के लिए परीक्षार्थियों को चुना जाता है। जितने भी लोग इस एग्ज़ाम को पास करते हैं उन्हें अलग-अलग विभाग में उनके मेरिट के अनुसार जॉब दिया जाता है। जितने भी डीएम, कमिश्नर, डेप्यूटी कमिश्नर या अन्य विभागों के एचओडी होते हैं वह इसी एग्ज़ाम के द्वारा चुने जाते हैं। यहाँ तक कि minister, prime minister, chief minister के सेक्रेटरी सभी इसी कैडर के होते हैं। दूसरा टॉपिक, यूपीएससी के एग्ज़ाम के लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए। हालाँकि देश के बड़े-बड़े पोस्ट बहुत आकर्षक लगते हैं, लेकिन इसके लिए क्वालिफिकेशन कोई भारी भरकम नहीं चाहिए। इसमें सिर्फ ग्रेजुएशन पास चाहिए। अपीयरिंग परीक्षार्थी भी इस परीक्षा में बैठ सकते हैं, पर यूपीएससी मेंस के फॉर्म भरने के पहले उसके कंफर्म रिजल्ट आ जाने चाहिए। BA, BCom, BSc, BBA, BCA, engineering अथवा मेडिकल या कोई भी अन्य डिग्री कोर्स किया हो तो वह यूपीएससी एग्जाम देने के लिए एलिजिबल हैं। ग्रेजुएशन की डिग्री के अलावा यह आवश्यक है कि परीक्षार्थी इंडियन सिटीजन हो, विशेष रूप से आईएएस और आईपीएस के लिए। अदर सर्विसेज के लिए जैसे आईएफएस, आईआरएस के लिए नेपाल, भूटान, पाकिस्तान के माइग्रेटेड व्यक्ति भी हो सकते हैं।
अब देखते हैं इस परीक्षा के लिए एज क्राइटेरिया क्या है। इस परीक्षा में अलग-अलग कैटेगरी के लिए अलग-अलग एज क्राइटेरिया होता है। जैसे जनरल अभ्यर्थी के लिए 21 से 32 वर्ष, ओबीसी के लिए 21 से 35 वर्ष, एससी एसटी के लिए 21 से 37 वर्ष और जम्मू एंड कश्मीर के छात्रों को यूपीएससी के एग्जाम में 5 साल तक की उम्र सीमा को बढ़ाने की बात कही गई है। फिजिकली चैलेंज डिसेबल्ड के लिए एज लिमिट है जनरल 37 वर्ष, ओबीसी 38 वर्ष, एससी एसटी 40 एज लिमिट है। सिविल सर्विसेज की परीक्षा में अपीयर होने से पहले सभी विद्यार्थियों को यह बातें साफ सुथरी ढंग से क्लियर रूप से पता होनी चाहिए। अब आइए देखते हैं सिविल सर्विसेज की परीक्षा में कितने अटेम्प्ट मिलते हैं। इस परीक्षा में अटेम्प्ट अलग-अलग कैटेगरी के लिए भी अलग-अलग मिलता है। जैसे जनरल कैंडिडेट के लिए 6 अटेम्प्ट यानी 32 वर्ष तक, ओबीसी के लिए 9 अटेम्प्ट 35 वर्ष तक, एससी एसटी के लिए कोई संख्या लिमिट की नहीं है, 37 वर्ष तक जितना बार वो देना चाहें वो दे सकते हैं, यानी उनके अटेम्प्ट्स अनलिमिटेड हैं। एक बात यह जान लेना चाहिए, क्योंकि यूपीएससी की अटेम्प्ट केवल फॉर्म भरने से काउंट नहीं होता, यह अटेम्प्ट एग्जाम देने से ही काउंट होता है। आईएएस में सिलेक्शन के क्या चांसेस हैं? इस एग्जाम में हर साल लगभग 10 से 11 लाख लोग फॉर्म भरते हैं। इस बार 2022 में 861 पदों के लिए भी लगभग 10 लाख लोग फॉर्म भरे, जिसमें से लगभग 50% ही प्रीलिम्स का एग्जाम दिए। फाइनली 861 को ही जॉब मिलेगा। अतएव 0.21% से 0.18% तक के रेशियो को चुना जाता है। <laughs> परंतु इस आंकड़े से आपको डरने की बात नहीं है। आपको इस सर्विसेज में पास होने के लिए एक ही सीट काफ़ी है, है ना? अब देखते हैं यूपीएससी परीक्षा के लिए क्या पैटर्न है। यह एग्ज़ाम 3 चरण में कंडक्ट किए जाते हैं। पहला प्रिलिमिनरी, दूसरा मेंस एग्ज़ाम और तीसरा इंटरव्यू यानी पर्सनालिटी टेस्ट। अब अलग-अलग एग्ज़ाम को हम लोग देख लेते हैं। प्रिलिमिनरी एग्ज़ाम जो एमसीक्यू यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन द्वारा परीक्षार्थियों की नॉलेज और एप्टीट्यूड का टेस्ट लिया जाता है। इसमें 2 पेपर होते हैं, पेपर 1 जीएस और पेपर 2 सी सैट का होता है। यह दोनों पेपर 200 और 200 नंबर के होते हैं। पेपर 1 में 100 क्वेश्चन और पेपर 2 में 80 क्वेश्चन होते हैं। दोनों पेपर इंग्लिश या हिंदी कोई भी मीडियम में दी जा सकती है।
अब यह जानना है कि दोनों पेपर में क्या अंतर है। पेपर टू केवल क्वालिफाइंग होता है, इसमें 66 अंक मिलने पर क्वालिफाई कर जाएंगे। पर याद रहे, यदि क्वालिफाई नहीं किए तो पेपर टू में ना क्वालिफाई करने पर पेपर वन में बिल्कुल करेक्शन ही नहीं किया जाएगा। अब आते हैं पेपर वन में। पेपर वन में नंबर के कट ऑफ के अनुसार मेंस एग्जाम के लिए क्वालिफाई करेंगे। पेपर वन में प्रत्येक गलत उत्तर का एक तिहाई नेगेटिव मार्किंग होता है, यानी तीन गलत उत्तर एक सही उत्तर को माइनस कर देगा। पेपर वन का सिलेबस है कि इस परीक्षा में Indian polity, geography, history, Indian economy, science and technology, environment and ecology, international relation, इस प्रकार के टॉपिक पर तैयारी के साथ साथ परीक्षार्थियों को डेली न्यूज़पेपर पढ़ना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। उन्हें यह समझना ज़रूरी है कि उनके अपने देश में और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्या-क्या चल रहा है, इशू क्या-क्या हैं। न्यूज़पेपर के साथ साथ समसामयिक मैगजीन भी पढ़ना पड़ेगा। जहाँ कहीं भी मौका लगे डिबेट डिस्कशन के जरिए अपने सूचनाओं को सटीक बना लेना पड़ेगा। इन्हीं से संबंधित प्रश्नों को पूछा जाता है। पेपर टू का सिलेबस। इस एग्ज़ाम को सिविल सर्विसेज एप्टीट्यूड टेस्ट यानी सी सैट भी कहते हैं। इस परीक्षा में रीजनिंग एंड एनालिटिकल प्रश्न पूछे जाते हैं, जिससे परीक्षार्थियों के एप्टीट्यूड को जांचा जा सके। साथ ही कॉम्प्रिहेंशन और डिसीजन मेकिंग पर तथा जनरल मैथ्स पर भी प्रश्न पूछे जाते हैं। आइए देखते हैं मेंस एग्जाम में क्या-क्या पूछा जाता है। जो व्यक्ति प्रीलिम्स एग्जाम पास कर जाते हैं उन्हें यूपीएससी मेंस एग्जाम में परीक्षा देने का मौका मिल जाता है। इस परीक्षा में एनालिटिकल यानी विश्लेषणात्मक प्रश्न पूछे जाते हैं। इस परीक्षा में नॉलेज और भाषा का रोल बहुत महत्वपूर्ण होता है, या यूं कहिए कि पूरी बातों को समझा कर लिखने से यदि एग्जामिनर को अच्छा लगे तभी वो नंबर दे पाते हैं। यह परीक्षा 1750 मार्क्स का होता है। इसमें अच्छे नंबर लाने पर इसके बाद इनका चयन हो जाता है इंटरव्यू के लिए। इंटरव्यू के साथ जुड़कर अगर अच्छा रैंक मिल सकता है। इस एग्ज़ाम में कुल 9 पेपर होते हैं, परंतु मुख्य रूप से इसमें 7 पेपर पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, क्योंकि इन्हीं 7 पेपर से मेरिट बनती हैं। 2 पेपर क्वालिफाइंग होती हैं, जिसमें 33% मार्क्स लाना ही काफ़ी रहता है। ये मेरिट मार्क्स में नहीं जुड़ता है, लेकिन यह जान लेना चाहिए कि अगर कोई इन 2 पेपर में क्वालिफाई नहीं किया तो उनका अन्य कोई भी पेपर का चेकिंग ही नहीं किया जाएगा। इन 2 पेपर में इंग्लिश और दूसरा लोकल लैंग्वेज का टेस्ट होता है।
जनरल स्टडीज़ के सिलेबस को आइए हम लोग अब देख लेते हैं। जनरल स्टडीज़ में पेपर वन, जिसमें Indian heritage and culture, history and geography of the world and society, ये 250 मार्क्स के होते हैं। जनरल स्टडीज़ पेपर टू में governance, constitution, polity, social justice and international relations 250 marks के होते हैं। जनरल स्टडीज़ पेपर थ्री में technology, economic development, biodiversity, security and disaster management, और ये भी 250 मार्क्स के होते हैं। जनरल स्टडीज़ पेपर फोर में एथिक्स, इंटीग्रिटी एंड एप्टीट्यूड का टेस्ट लिया जाता है और ये भी 250 नंबर का है। इसमें परीक्षार्थी का विचार किसी घटना पर हुए क्या निश्चित करते हैं, वे कितना न्यायोचित सोचते हैं, इन्हीं सब बातों का टेस्ट है। इस परीक्षा का बहुत महत्व है और यह महत्वपूर्ण इसलिए भी है कि इन्हें मेरिट में काउंट किया जाता है। एक अलग भाग होता है इसमें जो ऑप्शनल पेपर होता है। ऑप्शनल पेपर जीएस पेपर के अलावा ही होता है और इसमें 500 नंबर का होता है। परीक्षार्थियों को इसमें बहुत मेहनत और जागरूकता के साथ तैयारी करनी पड़ती है। इसमें पेपर वन 250 मार्क्स और पेपर टू 250 मार्क्स के होते हैं। इस सेक्शन में जिस सब्जेक्ट को चुना जाता है उसमें परीक्षार्थी की खास रुचि होनी चाहिए, जिस आधार पर उनकी नॉलेज और अधिक दिनों तक उसके विषय को यह याद रखना संभव हो पाता है। इसकी अच्छी तैयारी अच्छा रैंक लाने में मदद करता है। ये था विश्लेषणात्मक लिखने के ऊपर में आपको कितने नंबर मिलते हैं। अब जो अंतिम चरण है वह है इंटरव्यू। तो जब आप मेंस परीक्षा पास कर जाते हैं तो आप इंटरव्यू के लिए कॉल किए जाते हैं। इंटरव्यू को पर्सनालिटी टेस्ट कहते हैं। यह 275 मार्क्स का होता है। इसमें मुख्य रूप से पर्सनालिटी का टेस्ट किया जाता है। यह सबसे टफ फाइट होता है क्योंकि नॉलेज के टेस्ट से ज़्यादा यहाँ परीक्षार्थी के हाव भाव, बड़ों के प्रति सम्मान की भावना, देश के प्रति सद्भावना का प्रदर्शन, ड्रेस, कॉन्फिडेंस, यह सभी देखकर नंबर दी जाती है। मेंस एग्जाम के समय जो फॉर्म भरा जाता है उसे डैफ कहते हैं, यानी डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म के नाम से जाना जाता है। इसमें परीक्षार्थी अपने बारे में सभी बातें भरते हैं, क्या क्वालिफिकेशन है, किस जगह से ये बिलोंग करते हैं, क्या हॉबी है, क्या इंटरेस्ट है। इसी डैफ के आधार पर इंटरव्यू में प्रश्न पूछे जाते हैं। वे जो अपने बात डैफ में भरते हैं उन्हें जस्टिफाइड कितना कर पाते हैं, यह इस बात का टेस्ट है।
इंटरव्यू के बाद जो 275 मार्क्स में से मिलते हैं मार्क्स, उसको मेंस एग्ज़ाम यानी 1750 के साथ जोड़कर अर्थात 2025 मार्क्स के आधार पर मिले मार्क्स के अनुसार मेरिट लिस्ट बनता है। और अब आप कितनी अच्छी तरह से अपने एग्ज़ाम को दिए यह निर्भर करता है। अतएव एग्ज़ाम देने के पहले आप इन सभी बातों से अवगत होइए और अपनी तैयारी को इस तरह से स्ट्रैटेजाइज कीजिए कि आप अच्छा रैंक के साथ पास होइए। और यह भी ध्यान रहे, या तीन चार साल तक अगर आप एग्ज़ाम देते रहे तो मन में फ्रस्ट्रेशन आता है, मन दुखी हो जाता है, मन और कोई काम करने के लायक नहीं बचता है। अतएव आपकी प्रयास होनी चाहिए एक से दो अटेम्प्ट के बीच आप क्वालिफाई कर लीजिए। All the best.
To have more such discussions and analysis, subscribe to our channel and hit the bell icon for notifications on our upcoming videos.